तो चलिए जान लेते हैं कि क्या खबर निकल के आई है Bihar Civil Court का एग्ज़ाम। वही Bihar Civil Court दोस्तों आपको याद होगा आज से आठ महीने पहले सितंबर में इसका फॉर्म भराया था। तो चलिए जान लेते हैं। यहाँ पे देखिए सात हज़ार पोस्ट के लिए, अब इसको डिटेल से ज़्यादा हम नहीं बताएंगे क्योंकि ऑलरेडी हम बता चुके हैं। इतना पोस्ट है, अठारह लाख यहाँ पे स्टूडेंट अप्लाई किए हैं। और यहाँ पे सब लोग लगभग ये मान के चल रहे थे कि छः महीने बीतने के बाद मई में, मई लास्ट में कोई ना कोई नोटिफिकेशन आ जाएगा, जून में एग्जाम हो जाएगा। लेकिन ये पूरी तरह से देखिए फेलुअर देखने को मिल रहा है हमको। अब मई में कोई नोटिफिकेशन तो आया नहीं, तो जून में एग्ज़ाम होने का चांस तो बिल्कुल ही नगण्य है। तो अब क्या एग्ज़ाम ये अब साल के अंत में होगा, क्या ये एग्ज़ाम का डेट बहुत दो तीन महीने और टलेगा? क्योंकि यहाँ पे दोस्तों अब आने वाला है मानसून, बिहार में आने वाला है मानसून। मानसून 10 जून से 10 तक दे देगा। और आपको पता है दोस्तों कि जब मानसून आता है तो कहीं बिहार में सूखा पड़ता है, कहीं बाढ़ आता है, तो इसी की वजह से सेंटर देने में थोड़ा दिक्कत हो, बहुत सारे स्टूडेंट का एग्ज़ाम छूट भी सकता है। तो जून में, जून में आपका डेट निकलने का जो चांस है वो लगभग 80 परसेंट तक हमें जहाँ तक लगता है कि नहीं है। तो ये लगभग कहने का मतलब कि आठ से नौ महीने तक ये हो चुका आपका समय, और अभी तक इसका कोई डेट का आता पता नहीं है। 18 से 20 लाख ये कैंडिडेट हैं और ये कम नहीं होते हैं दोस्तों, ये संख्या बहुत बड़ी है। और ये लगातार तैयारी कर रहे हैं सात से आठ महीने से, लेकिन इनको एक आशा की जो किरण होती है ना, एक छोटा सा भी किरण उधर से आ जाता है तो एक मन में तसल्ली हो जाती है। तो हम रिक्वेस्ट करना चाहेंगे कम से कम एक छोटा सा अपडेट अगर कोई अगर यहाँ पे दे दे कि आपका एग्ज़ाम अक्टूबर में होगा, सितंबर में होगा, जुलाई में होगा, कुछ भी मतलब आकर के कोई छोटा सा नोटिफिकेशन भी दे दे तो कहीं ना कहीं लोगों के लिए बहुत ही काफ़ी बेनिफिशियल हो जाता है। क्योंकि लोग लगातार तैयारी कर रहे हैं तो हिम्मत थोड़ा बनता है ना, एक अंदर से एनर्जी आता है तैयारी करना कि चलिए दोस्तों अभ्यर्थियों को सूचित किया जाता है कि आपका एग्ज़ाम अगस्त में होगा या सितंबर में होगा। ऐसे करके कर देने से क्या होता है ना कि फिर से वो अंदर से एनर्जी आ जाता है, लगातार तैयारी में कंटिन्यूटी आ जाती है। तो इसी की वजह से हम बोल रहे थे। अब इसी की वजह से बहुत सारे तो स्टूडेंट ऐसे हैं कि वो तैयारी कर कर के छोड़ दे रहे हैं कि पता नहीं कब एग्ज़ाम होगा, नवंबर में होगा कि दिसंबर में होगा कि अगला साल होगा, उनको कोई अपडेट ही नहीं मिल रहा है। इसी की वजह से थोड़ा सा वो निराश है। बहरहाल आप अपने तैयारी को धार देते रहिए और कभी भी ये ऑफिशियल तौर पे कोई ना कोई नोटिफिकेशन निकाल सकते हैं। कोर्ट की बात है, कोर्ट जब भी आपका इनका फाइनल मीटिंग वगैरह हो जाएगा, जब इनका सेंटर अलॉटमेंट और एग्ज़ाम पेपर की प्रिपरेशन को लेकर के जो कुछ भी इनका अपना है वो जब पूरी तरह से तैयार हो जाएगा तो ये कोई ना कोई डेट आपको प्रोवाइड कर देंगे। हालांकि ये सोशल मीडिया में आकर के या किसी भी प्रकार से प्रिंट मीडिया में आकर के कोई स्टेटमेंट नहीं देते हैं कि एग्ज़ाम हम आपका अगस्त में लेंगे या सितंबर में, ऐसा कोई भी ये मतलब कि अपडेट नहीं देते। इसकी वजह से लोगों को पता नहीं चल पाता है। लेकिन आप तैयारी करते रहिए। इनको ये देखिए पूरी तरह से नज़र बना के रखते हैं। ऐसा बात है कि देखिए सीधी सी बात इतना समझ जाइए कि ये अपने काम में लगे हुए हैं, क्योंकि कोई भी अगर न्यूज़ आता है किसी भी प्रकार का गड़बड़ न्यूज़ तो ये तुरंत उसको सही भी कर देते हैं कि देखिए ऐसा कोई भी बात नहीं है, हम अभी एग्ज़ाम नहीं ले रहे हैं या कुछ भी ऐसा। तो।
ऐसा मत सोचिए कि बैठे हुए हैं, ये काम में लगे हुए हैं, कुछ ना कुछ काम छूटा हुआ होगा या कहीं ना कहीं इनका मैनेजमेंट अपना चल रहा है, तो अपने तैयारी को छोड़िए मत। अभी नहीं हुआ, एक महीना दो महीना लेट होगा, लेकिन ज़्यादा तो नहीं होगा, क्योंकि अब धीरे धीरे इन पे भी प्रेशर बन रहा है, लोग धीरे धीरे थोड़ा हिम्मत टूट रहा है तो लोग भी आवाज़ उठा रहे हैं। हो सकता है कि थोड़ा अठारह से, देखिए बात यह है ना कि स्टूडेंट की संख्या कम नहीं है, कोई दो चार पाँच लाख तो है नहीं, कोई असिस्टेंट वाला तो है नहीं एग्जाम पटना हाई कोर्ट वाला, तो यहाँ पे सेंटर अलॉटमेंट से लेकर के सारी चीज़ें व्यवस्थित करने में थोड़ा इनको टाइम लग रहा है, बात यह है। तो वेट करते हैं, देखते हैं क्या होता है, और लगातार हमारी नज़र बनी हुई है, कोई भी अपडेट आएगा तो बताएंगे। बाकी आप तैयारी करते रहिए दोस्तों। यहाँ पे हम कोशिश करेंगे कि आपको डेली एक सेट लाएँ और हिंदी का आपका फाइनल करें, हिंदी वाला सेट लाएँ डेली, और कंप्यूटर से भी कुछ सवाल आपको दें, और डेली आपका इससे क्या होगा ना कि प्रैक्टिस होगा। तो Bihar Civil Court जिसमें सात हज़ार छः सौ बानवे पोस्ट हैं, टोटल अट्ठारह लाख कैंडिडेट अप्लाई किए हैं। इसको लेकर के लगभग अट्ठारह से बीस लाख कैंडिडेट दोस्तों अप्लाई किए हैं। अब ये इंतज़ार कर रहे हैं, लगातार तैयारी कर रहे हैं, सात आठ महीने से इंतज़ार कर रहे हैं कि कब एग्ज़ाम होगा, कब एग्ज़ाम होगा, और लगातार नज़र बना के हम भी रखे हुए हैं जो इसका ऑफिशियल वेबसाइट है कि कोई खबर आए ताकि हम आपको बता पाए, आपको जो कुछ भी खबरें हो आपको बताएं। और आप अपने तैयारी को दोस्तों धार देते रहिए, जो लोग कंटिन्यू है ना वो जीत जाएंगे। फिर मान लीजिए आप छोड़ दिए ये सोच के कि पता नहीं अगला साल होगा कि पता नहीं कब होगा, और इसी चक्कर में कोई लगातार लगा हुआ है तो वो तो निकाल लेगा ना। तो आप भी लगे रहिए दोस्तों, वैकेंसी आती रहती है, लेकिन तैयारी करने वाले अपना एक टारगेट बना लेते हैं कि हमको इसको निकालना है तो निकालना है, और ये सोच करके वो अपना तैयारी करते रहते हैं। तो बहुत सारे लोग हैं जो लगातार सेट वगैरह ज्वाइन करके मार रहे हैं।